दोस्तों, अगले साल कुछ कमाल के flagship लेवल फ़ोन आपको दिख सकता है। जी हाँ दोस्तों, तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि कौन-कौन सा flagship लेवल फ़ोन आपको अगले साल 2022 में दिख सकता है। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पूरा जरूर देखें। दोस्तों दोस्तों हमारा पहला जो न्यूज़ है वो है एप्पल की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में एप्पल ने अपना iPhone 13 series launch करा था और अब खबर ये निकल के आ रही है कि अगले साल सितंबर तक एप्पल अपना 14 सीरीज़ लॉन्च करेगा। जी हाँ दोस्तों, हालांकि ये कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है, लेकिन फिर भी एप्पल हर साल अपना कोई ना कोई फ़ोन रिलीज़ करता ही है, तो आप मान के चल सकते हो कि इस बार भी एप्पल अपना 14 सीरीज़ लॉन्च करेगा ही। और दोस्तों, खबर ये भी निकल के आ रही है कि इस बार एप्पल में आपको स्क्रैचलेस टाइटेनियम बैक दिख सकता है, जिससे आपकी फ़ोन पे कोई भी स्क्रैच नहीं आएगा। और दोस्तों, ये काफ़ी कमाल की बात होने वाली है। और दोस्तों, शायद इस बार एप्पल अपने मिनी वेरिएंट को हटाकर कोई स्टैंडर्ड वेरिएंट लॉन्च कर सकता है।
अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा।
और दोस्तों, बात करें डिस्प्ले की तो आपको O L E D display 120 hertz refresh rate के साथ मिलेगा, जिसका साइज लगभग 6.3 इंच हो सकता है। और दोस्तों, इस बार शायद एप्पल आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट और फेस आईडी साथ में दे सकती है। दोस्तों, अगर बात करें प्रोसेसर की तो आपको इसमें पिछले वाला ही ए सिक्सटीन प्रोसेसर दिखेगा, जो कि अभी तक दुनिया का सबसे फास्ट प्रोसेसर में से एक है। और दोस्तों, प्राइस को लेकर अभी तक कोई क्लैरिटी नहीं है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन पिछला वाला iPhone 13 series के आसपास ही इसका भी प्राइस हो सकता है। दोस्तों, हमारा अगला जो लीक्स है वो है सैमसंग की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, Samsung Galaxy S21 की इतना सक्सेस के बाद अब Samsung Galaxy S22 release होने वाली है, जो कि अगले साल सितंबर अक्टूबर के महीने में रिलीज हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, और ये काफ़ी ज़्यादा कंफर्म न्यूज़ है, क्योंकि दोस्तों सैमसंग हर साल अपना कोई ना कोई फ़ोन रिलीज़ करता ही है। तो इस बार आप, आप सैमसंग के तरफ से S22 release होता हुआ देख सकते हो। और दोस्तों, सैमसंग का सबसे ज़्यादा कंपटीशन आपको आईफोन से दिखता है, तो आप मान के चलो इस बार Samsung S22 iPhone 13 को काफ़ी ज़्यादा टक्कर देने वाली है। दोस्तों, अगर बात करें डिस्प्ले की तो सैमसंग हमेशा से अपने फ़ोन में दुनिया का सबसे बेहतरीन डिस्प्ले देता आ रहा है, तो इस बार भी आप उम्मीद कर सकते हो कि S22 में आपको काफ़ी अच्छा डिस्प्ले मिलेगा। दोस्तों, इसमें आपको लगभग 7 इंच का डिस्प्ले मिल सकता है और कर्व डिस्प्ले मिलेगा दोस्तों, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आएगी। और दोस्तों, खबर ऐसा भी है कि इस बार सैमसंग में आपको 200 मेगापिक्सल का कैमरा दिख सकता है। जी हाँ दोस्तों, इस बार सैमसंग 200 मेगापिक्सल का कैमरा यूज़ करने वाले अपने फ़ोन में, तो आप खुद समझ सकते हो दोस्तों क्या डिटेलिंग हो सकती है फोटो की। दोस्तों, अगर बात करें बैटरी की तो इस बार पिछले वाले Samsung Galaxy S21 के मुकाबले इस बार आपको थोड़ी कम बैटरी कैपेसिटी मिलेगी, जो कि चार हज़ार एम एच से घट के अड़तीस सौ एम एच की हो जाएगी। और दोस्तों इस बार शायद सैमसंग आपको 65 वोल्ट का चार्जर भी दे सकती है, जो कि पिछला फ़ोन में आपको 45 वोल्ट का चार्जर ही मिलता था। अगर बात करें प्राइस की तो अभी तक प्राइस को लेकर अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन दोस्तों पिछले वाला एस ट्वेंटी वन के मुकाबले इस बार सैमसंग एस ट्वेंटी टू में थोड़ा ज़्यादा प्राइस हो सकता है। दोस्तों हमारा अगला जो न्यूज़ है वो है ओप्पो की तरफ से। दोस्तों सैमसंग और एप्पल की तरह ही इस बार ओप्पो भी अपना नया flagship अगले साल 2022 में मार्च को रिलीज़ करता हुआ दिखेगा। फाइंड एक्स थ्री के सक्सेसर के बाद ओप्पो अब फाइनली find X four release करने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, इस इस फ़ोन में आपको काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट दिख सकती है पिछले वाले फ़ोन के मुकाबले, क्योंकि दोस्तों पिछले वाले फ़ोन में ओप्पो टेन एक्स जूम के चक्कर में कैमरा क्वालिटी, कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा ख़राब कर दिया था। तो दोस्तों इस बार आप ओप्पो से उम्मीद कर सकते हो कि कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि दोस्तों ओप्पो हमेशा मिड रेंज में अपना flagship फ़ोन रिलीज़ करती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्पेशल हो जाता है। तो दोस्तों ये था कुछ flagship लेवल फ़ोन जो कि अगले साल रिलीज होने वाली है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और दोस्तों का साथ शेयर करें। दोस्तों धन्यवाद।